हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के अपने एमसीक्यू सेशन में। साथियों, आज हम एक NURSING MCQ सेशन डिस्कस करेंगे आपके साथ। जैसा कि आप सभी को पता है, रोज़ाना डेली 8 पीएम के ऊपर आपसे एक NURSING MCQ सेशन डिस्कशन किया जाता है। उसी की सीरीज़ में आज 18 मार्च 2022 को मैं बलजीत यादव एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं एम नर्सिंग कैरियर पॉइंट की ओर से। और आज का जो एमसीक्यू सेशन है उसकी शुरुआत करते हैं साथियों। पहला एमसीक्यू आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। साथियों, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन, एक बार रीड आउट करिएगा सभी साथी एक साथ एक बार क्वेश्चन रीड आउट करें। और क्वेश्चन आपका है कि client is admit with thrombotic CVA. दोस्तों, एक पेशेंट है जिसको थ्रोम्बोटिक सीवीए हुआ है। सीवीए बोले तो सेरिब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट, जिसके अंदर which of the following is the priority nursing assessment, priority nursing assessment in the first 24 hours after admission. After admission की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन एक बार दोबारा समझा देता हूँ। एक मरीज है जो सीवीए का है और सीवीए भी थ्रोम्बोटिक सीवीए है, जो आपके वार्ड के अंदर एडमिट हुआ है। एडमिट होने के 24 घंटे के बाद कौन सा प्रायोरिटी नर्सिंग असेसमेंट NURSE को करना चाहिए? ऑप्शन ए है आपका बोवेल साउंड सुनना चाहिए NURSE को, बी है इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम करना चाहिए उसका, या फिर है इलेक्ट्रोमायोग्राम करना चाहिए, या फिर pupil size and pupillary response ये चेक करना चाहिए। देखो, बोवेल साउंड है ये मेनली आपके कॉन्स्टिपेशन वगैरह के लिए ज़्यादा चेक की जाती है उन पेशेंट्स के अंदर, तो बोवेल साउंड ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पे नहीं है। हो सकता है कि कम हो जाती है सीवीए के अंदर, लेकिन इम्पोर्टेंट नहीं है, प्रायोरिटी नहीं है। एन इलेक्ट्रोएनसेफेलोग्राम के अंदर हम ब्रेन का इलेक्ट्रोएनसेफेलोग्राम करते हैं, विजुअलाइजेशन करते हैं उसका ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन। इलेक्ट्रोमायोग्राम के अंदर मसल्स के बारे में स्टडी होती है। अब जो आंसर आपका डी है ये राइट आंसर है, pupil size and pupillar response check करते हैं। ये पॉपुलर नहीं है, ये प्यूपुलर है, प्यूपुलर रेस्पॉन्स कर लेना इसको। देखो, सीवीए होने के बाद में एक बार जब सीवीए का अटैक आ जाता है तो दोबारा से पेशेंट को आने की संभावना रहती है। उसके लिए हमें लगातार अलर्ट रहना पड़ता है NURSE को कि उसको दोबारा से कोई अटैक ना आए, और अगर अटैक आएगा तो पेशेंट क्या होगा, पहले से डिटोरिएट होगा, और डिटोरिएट होगा, उसकी कंडीशन अगर पहले से सीवियर होगी तो उसकी जो प्यूपिल्स हैं उनका साइज और उनकी प्यूपिल्स का रेस्पॉन्स है वो चेंज देखने को मिलेगा। इसलिए हमें लगातार 24 आवर्स के बाद अलर्ट रहना है क्योंकि सीवीए का अटैक दोबारा आ सकता है और दोबारा आएगा तो हम लगातार पीपुल्स को, साइज को और रेस्पॉन्स को चेक करते रहेंगे। उस रेस्पॉन्स में अगर डिटोरिएशन होता है तो हम कह सकते हैं कि पेशेंट की जो कंडीशन है वो सीवियरिटी की ओर जा रही है, और अगर उसमें सुधार होगा तो प्यूपिल साइज और रेस्पॉन्स अच्छा देखने को मिलेगा। तो राइट आंसर डी याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखो, मैं सीवीए के बारे में दो तीन चीज़ें आपसे डिस्कस कर लेता हूँ साथियों। इस सीवीए को, जो आपका सीवीए है, जिसको आप लोग सेरिब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट बोलते हैं साथियों, इसी को ऑल्सो नोन एज अगर मैं बोलूं तो दूसरे नाम से इसको जाना जाता है स्ट्रोक के नाम से। किस नाम से जाना जाता है साथियों? स्ट्रोक के नाम से जाना जाता है। और यहाँ से बहुत से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। सबसे पहले तो साथियों ये पता होना चाहिए कि स्ट्रोक होता क्या है। तो स्ट्रोक का मतलब होता है कि एक ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर डिसरप्शन हो जाता है सेरिब्रल परफ्यूजन के अंदर, यानी आपका जो सेरिब्रल परफ्यूजन है उसके अंदर डिसरप्शन देखने को मिलता है, डिसरप्शन इन सेरिब्रल परफ्यूजन। अब ये सेरिब्रल परफ्यूजन क्या होता है तो आप लोगों को पता होगा कि जो सेरिब्रल की ब्लड सप्लाई होती है उस ब्लड सप्लाई को ही आप लोग बोलते हैं सेरिब्रल परफ्यूजन। अगर किसी पेशेंट में एक्सीडेंटली सडनली डिसरप्शन हो जाए सेरिब्रल परफ्यूजन में तो उसके कारण क्या देखने को मिलेगा आप लोगों को? उसके कारण न्यूरोलॉजिकल डेफिसिएट देखने को मिलेगा। जो न्यूरोलॉजिकल जो सिम्टम्स हैं उनके अंदर डेफिसिएट देखने को मिलेगा, और इसी को आप लोग बोलते हैं, इसी को आप लोग बोलते हैं स्ट्रोक बोल के चलते हैं। तो स्ट्रोक की परिभाषा आपको समझ में आई। इसके बाद आप लोगों से ये कहा जा सकता है कि टाइप्स ऑफ स्ट्रोक। साथियों टाइप्स ऑफ स्ट्रोक की अगर मैं आपसे बात करूं कि टाइप ऑफ स्ट्रोक्स कौन से होते हैं तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि टाइप्स ऑफ स्ट्रोक के अंदर दो प्रकार के स्ट्रोक्स ज़्यादा देखने को मिलते हैं। टाइप्स की आग अगर हम बात करें, एक होता है इस्चेमिक स्ट्रोक। पहला मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस्चेमिक स्ट्रोक, इस्चेमिक स्ट्रोक, और एक होता है साथियों, एक होता है आपका हेमरेजिक स्ट्रोक। ये सबसे ज़्यादा दो स्ट्रोक देखने को मिलते हैं, हेमोरेजिक स्ट्रोक। अब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है, दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं कि इनमें डिफरेंस क्या होता है। सबसे पहले तो ये आपको पता लगा लगना चाहिए। इस्चेमिक का मतलब होता है इस्चेमिया, यानी ब्लड सप्लाई कम होने की वजह से, थ्रोम्बस जमा होने से, या थ्रोम्बस या आप लोग कह सकते हैं डिक्रीज ब्लड सप्लाई, जो ब्रेन की जो ब्लड सप्लाई है वो डिक्रीज होने की वजह से इस टाइप का स्ट्रोक देखने को मिलता है, उसको इस्चेमिक स्ट्रोक के नाम से जाना जाता है। लेकिन हेमरेज जो है वो आप कह सकते हैं ब्रेकडाउन होने की वजह से, जो आपकी आर्टरी है, ब्रेन की जो आर्टरी है Breakdown of artery in brain, brain की किसी बड़ी आर्टरी के अंदर अगर ब्रेकडाउन हो जाए उसकी वजह से भी स्ट्रोक देखने को मिल सकता है। यानी जब ऐसी कोई भी कंडीशन जिसमें अगर ब्लड सप्लाई नहीं जाएगी सेरिब्रम की सेल और टिश्यू को, न्यूरॉन्स को, तो उनको ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई नहीं होगी और वो अपना काम करना है वो धीरे धीरे क्या कर देंगे, कम कर देंगे बहुत ज़्यादा, और उसकी वजह से न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स आने लग जाते हैं। इस प्रकार से ये दो स्ट्रोक देखने को ज़्यादा मिलते हैं। अब आप लोगों से अगर पूछा जाए कि इन दोनों को डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, तो आप लोग कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो एक एक्सप्लोसिव हेडेक देखने को मिलता है किसके अंदर, जो हेमरेजिक स्ट्रोक होता है इसके अंदर आपको एक्सप्लोजिव, एक्सप्लोजिव या मैं कह सकता हूँ severe explosive, severe explosive headache देखने को मिलता है। लेकिन आपका जो ये दूसरे वाला है इस्चेमिक स्ट्रोक, इसमें सीवियर हेडेक देखने को नहीं मिलेगा। सबसे बड़ी चीज़ तो यही है, ये आप लोग ध्यान में रखेंगे कि अगर आपको सीवियर हेडेक की कंप्लेंट कर रहा है पेशेंट तो आप कहेंगे उसको हेमरेजिक स्ट्रोक हो सकता है। अब बात ये आती है कि सर इसके अंदर सिम्टम्स क्या देखने को मिलते हैं, साइन सिम्टम्स कैसे देखने को मिलते हैं। तो आप लोगों को पता होगा, देखो ब्रेन के अंदर जो सेरिब्रम है इसके अंदर इस प्रकार का ये आपका राइट सेरिब्रम हो गया, राइट सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ये आपका लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर हो गया। तो आप लोगों को पता है कि जो राइट सेरिब्रल हेमिस्फीयर है ये लेफ्ट साइड को कोऑर्डिनेट करेगा, ये आपकी लेफ्ट साइड को कोऑर्डिनेट करता है, और लेफ्ट जो आपका है ये आपकी राइट साइड को कोऑर्डिनेट करता है। अगर इसके मोटार फंक्शंस देखें तो अगर राइट साइड में डिस्टर्बेंस होगा ब्रेन के अंदर तो आपकी लेफ्ट साइड में आपको क्या देखने को मिलेगा, डिस्टर्बेंस देखने को मिलेगा, सिम्टम लेफ्ट साइड में आएंगे। अगर लेफ्ट ब्रेन के अंदर आपको डिस्टर्बेंस डिसरप्शन देखने को मिलेगा, स्ट्रोक देखने को मिलेगा, तो राइट सॉरी लेफ्ट साइड में होगा तो आपको राइट साइड में क्या देखने को मिलेगा, डिस्टर्बेंस देखने को मिलेंगे साइन सिम्टम में। तो इस तरह से आप लोग आइडिया लगा सकते हैं। दूसरा मैं कह सकता हूं, अगर इसी में मैं एक काट इसकी ये बना दूं, अगर आपको अपर साइड में, अपर साइड में अगर आपको डिस्टर्बेंस देखने को मिलेंगे, अपर साइड में स्ट्रोक देखने को मिलेगा, तो अपर साइड लोअर को कोऑर्डिनेट करती है। किसको कोऑर्डिनेट करती है, लोअर। और जो लोअर साइड है ये अपर को कोऑर्डिनेट करेगी। यानी यहाँ पे अगर स्ट्रोक होगा तो आपको कहाँ डिस्टर्बेंस देने देखने को मिलेगा, अपर एक्सट्रीमिटी में डिस्टर्बेंस देखने को मिलेगा। लेकिन सेरिब्रम के अपर पार्ट के अंदर अगर स्ट्रोक देखने को मिलेगा तो फिर लोअर एक्सट्रीमिटी अफेक्ट होंगी। तो इस तरह का विपरीत ये एक फिनोमेना पाया जाता है स्ट्रोक के अंदर, जो आप लोगों को बहुत अच्छे से ध्यान में होगा।
अब सर बात यह है कि जो सिम्टम है वो कौन कौन से देखने को मिलते हैं, तो आप लोगों ने देखा होगा मोटार सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। मोटार सिम्टम्स की अगर बात करें हम तो यहाँ पे आपको देखा होगा हेमीप्लेजिया देखने को मिलता है, हेमीप्लेजिया, हेमीपैरेसिस देखने को मिलता है, हेमीपैरेसिस देखने को मिलता है। उसके बाद आप लोग कह सकते हैं पैराप्लेजिया देखने को मिल सकता है, पैराप्लेजिया। और उसके बाद क्वाड्रीप्लेजिया देखने को मिल सकता है, क्वाड्रीप्लेजिया। ये चार सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। पहला है हेमीप्लेजिया। हेमीप्लेजिया का मतलब होता है वन साइड, वन साइड जो बॉडी है उसके अंदर पैरालिसिस देखने को मिलेगा, या आप कह सकते हैं half body paralysis, half body paralysis देखने को मिलेगा। उसके बाद पैरेसिस का मतलब वीकनेस होता है, वन साइड वीकनेस देखने को मिले या वन हाफ साइड पैरे, पैरेसिस का मतलब वीकनेस देखने को मिलेगा। पैराप्लेजिया का मतलब होता है लोअर लिम्ब के अंदर, लोअर लिम्ब के अंदर पैरालिसिस। क्वाड्रिप्लेजिया का मतलब होता है <coughs> फोर लिम्ब्स के अंदर, चारों अपर एंड लोअर लिम्ब्स के अंदर पैरालिसिस देखने को मिलता है। ये सिम्टम्स आप लोग ध्यान में रखेंगे, इनके मीनिंग आपसे पूछे जाते हैं। इसके अलावा मैं आपको बोल सकता हूँ एफेजिया देखने को मिल सकता है कम्युनिकेटिव में। एफेजिया का मतलब पेशेंट है वो कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा पेशेंट। ये एफेजिया दो प्रकार का हो सकता है, एक्सप्रेसिव एफेजिया और रिसेप्टिव एफेजिया। एक्सप्रेसिव एफेजिया है ये ब्रोकाज एरिया में डिस्टर्बेंस होने की वजह से होता है और ब्रोकाज को स्पीच एरिया बोलते हैं, यानी पेशेंट किसी दूसरे व्यक्ति की भाषा को समझेगा, अंडरस्टैंड करेगा, लेकिन खुद उसके प्रति बोल नहीं पाएगा, रेस्पॉन्स नहीं दे पाएगा, इसलिए इसको बोलते हैं एक्सप्रेसिव एफेजिया, यानी एक्सप्रेशन नहीं दे पाएगा। दूसरा होता है रिसेप्टिव एफेजिया। सुनना इसको, जो रिसेप्टिव एफेजिया है ये वर्निक्स एरिया के अंदर टेम्पोरल लोब में अफेक्ट देखने को मिलता है, उसके कारण देखने को मिलेगा। और इस प्रकार के एफेजिया के अंदर पेशेंट है वो अनेबल हो जाता है किसी दूसरे के स्पोकन वर्ड्स को समझने में, यानी किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा जो स्पोकन वर्ड है या जो लिखित में जो वर्ड है, रिटर्न वर्ड है, उनको अंडरस्टैंड नहीं कर पाता है, क्योंकि वर्निक्स एरिया है वो सेंसरी जो रिसेप्टर है उनको क्या करवाता है, इंटरप्रिटेशन करवाने में हेल्प करता है। तो इस प्रकार के सिम्टम देखने को मिलते हैं आपको। हेमी एनोप्सिया, हाफ विजुअल फील्ड के अंदर डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है, डिप्लोपिया वगैरह देखने को मिलते हैं। अब दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि टाइप्स के अंदर जो इस्चेमिक स्ट्रोक होता है ना, इसके अंदर हम प्रिवेंशन के लिए आप लोगों ने देखा होगा इस्चेमिया नहीं हो ऐसी दवा चलाई जाती है और एस्प्रिन, एस्प्रिन को क्रोनिक यूज किया जाता है प्रिवेंशन के लिए। लेकिन हेमरेजिक जो स्ट्रोक होता है, ये देखो क्रोनिक टाइम के लिए क्रोनिक टाइम के लिए तो एस्प्रिन यूज किया जाता है इस्चेमिक स्ट्रोक में, लेकिन एक्यूट कंडीशन के अंदर इस्चेमिक स्ट्रोक के अंदर या थ्रोम्बस स्ट्रोक के अंदर आप एक ड्रग होती है जिसको आप बोलते हैं tissue plasmo tissue plasminogen activator, tissue plasminogen activator, ये दवा यूज करते हैं। यानी एक्यूट कंडीशन में आप टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर यूज करते हैं, लेकिन इस्चेमिया को ट्रीट करने के लिए दूसरी कंडीशन मैंने आप लोगों को बताई, और दूसरी कंडीशन में मैंने क्या बताया है कि मरीज को अगर क्या देखने को मिले, आप लोग ये बताना कि क्रोनिक समय के लिए अगर उसको प्रिवेंट करना हो <coughs> तो एस्प्रिन दवा चलाते हैं। जो हेमरेजिक आपका जो स्ट्रोक होता है हेमरेजिक, इसके अंदर आप लोगों की ये दवा नहीं चलाई जाती है हेमरेज वाली। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके आगे अगले क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं, और जो क्वेश्चन है आपके इस एक्सप्लेनेशन से ठीक हो जाएंगे। आगे बढ़ता हूं मैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर, आप लोग रीड आउट करिएगा एक बार। हेमीप्लेजिया मीन्स, प्लेजिया का मतलब होता है पैरालिसिस, तो आप लोग इसका मतलब बताएं, मैंने अभी बताया था आपको paresis of both lower extremity, नहीं भाई बोथ लोअर एक्सट्रीमिटी के जो पैरेसिस होता है इसको पैरापैरेसिस बोल सकते हैं, और ये हेमीप्लेजिया नहीं होता है। उसके बाद paralysis of one side of the body या half side of the body, that is right answer, answer B आपका राइट है। उसके बाद सी है आपका paralysis of both lower limb, paralysis of both lower limb को आप लोग क्या बोलते हैं, पैराप्लेजिया बोलते हैं। इस वर्ड को अगर आपसे पूछा जाए तो इसको पैराप्लेजिया बोलते हैं, पैराप्लेजिया, ये याद रखें। उसके बाद paresis of upper and lower extremity, इसको क्वाड्री पैरेसिस बोल सकते हैं, ये भी आपका आंसर नहीं है। <coughs> उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर तीन ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर, और इसमें देखें which of the following will not be observe in a client with right hemi hemi pare hemispheric stroke. एक मरीज है हेमिस्फेरिक बोल रहा है भाई, जैसे मान लीजिए ये वाला आपका क्या है, ब्रेन है, इस ब्रेन के अंदर ये आपका राइट हेमिस्फीयर है, इस राइट हेमिस्फीयर के अंदर यहाँ पे आपका क्या देखने को मिला, स्ट्रोक देखने को मिला। क्वेश्चन आपका ये कह रहा है एक मरीज है जिसके अंदर क्या नोट किया गया, Not be observed in a client with, इनमें से कौन सी चीज ऑब्जर्व नहीं की जाएगी उसके अंदर, उस मरीज के अंदर नहीं ऑब्जर्व की जाएगी। क्या नहीं किया जाएगा? मरीज कैसा है? विद राइट हेमिस्फेरिक स्ट्रोक, यानी ये मरीज था और इसमें यहाँ पे स्ट्रोक हो रहा है राइट हेमिस्फेरिक स्ट्रोक में, इसमें क्या क्या देखने को मिलेगा ये अगर आपको पता होगा तो आपको ये भी पता लग जाएगा कि क्या देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको राइट हेमिस्फेरिक स्ट्रोक में आप लोग ऑप्शन ए पढ़ें, इम्पल्स कंट्रोल डिफिकल्टी देखने को मिलेगी, तो आप कह सकते हैं बिल्कुल भाई <coughs> इम्पल्स को कंट्रोल डिफिकल्टी देखने को मिलेगी क्योंकि राइट हेमिस्फीयर के अंदर आपका स्ट्रोक है। उसके बाद loss of depth of perception, patient का परसेप्शन भी अफेक्ट होगा क्योंकि इस एरिया के अंदर पेशेंट के जजमेंट, परसेप्शन, ये सारे जो भी इंटरप्रिटेशन है ये ब्रेन के इस पार्ट में होते हैं, तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद राइट हेमिप्लेजिया, जिस मरीज में राइट राइट हेमिस्फेरिक स्ट्रोक होगा यानी राइट स्ट्रोक होगा, राइट साइड जो स्ट्रोक है उस मरीज में क्या देखने को मिलता है? राइट साइड स्ट्रोक वाले मरीज में लेफ्ट साइड अफेक्ट देखने को मिलता है, लेफ्ट साइड डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है। तो मुझे बताएं इसकी राइट साइड में डिस्टर्बेंस देखने को मिलेगा? नहीं देखने को मिलेगा। और नहीं आपसे पूछा है नोट, तो ये आंसर आपका सही नहीं है। ये भी देखने को मिलता है, ये भी देखने को मिलता है। तीसरा है लैक ऑफ अवेयरनेस, <coughs> मरीज में लैक ऑफ अवेयरनेस भी देखने को मिलता है। तो क्या नहीं देखने को मिलता? राइट हेमिप्लेजिया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे लिखा भी है मैंने नोट करके कि right brain stroke have left hemiplegia and left brain stroke will have right hemiplegia. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपसे बोला गया है most effective treatment for ischemic stroke. जो इस्चेमिक स्ट्रोक है ना, इसके लिए मोस्ट इफेक्टिव जो आपका मोस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट क्या होता है? तो मोस्ट इफेक्टिव की अगर बात करें तो आप लोग, मैंने अभी बताया था टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर, जिसको मैंने टी पी प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर ये बोला था, टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर। एसिटामिनोफेन का मतलब होता है पैरासीटामोल देते हैं क्या, ये इफेक्टिव है? नहीं। एस्प्रिन क्रोनिक टाइम के लिए देते हैं, प्रिवेंशन के लिए। वारफेरिन ये भी नहीं देते हैं, और देते हैं तो क्रोनिक टाइम के लिए। तो ज़्यादा इफेक्टिव कौन है? टिश्यू प्लाज्मिनोजन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, if a nurse note colourless drainage, आपसे पूछा गया कलरलेस ड्रेनेज आए हैं, dressing After surgery of brain tumour, जब किसी मरीज का ब्रेन ट्यूमर का सर्जरी हुआ है और सर्जरी के बाद जब NURSE उसकी ड्रेसिंग चेंज कर रही है तो उस ड्रेसिंग के ऊपर क्या देखने को मिला है, कलरलेस ड्रेनेज। देन उसके बाद which of the following is prompt nursing action, ऐसा देखने के बाद NURSE का प्राथमिक जिम्मेदारी या इंपॉर्टेंट एक्शन क्या रहेगा, नोटिफाई द फिजिशियन, उसको फिजिशियन को जाके बताना है, या elevate the head of bed, bed के हेड एंड को एलिवेट करना है, डॉक्यूमेंटेशन कर देना है कि ये नॉर्मल फाइंडिंग है, या मॉनिटर करते रहना है पेशेंट को कंटिन्यूअसली। तो साथियों यहाँ पे राइट आंसर आपका ए है, नोटिफाई फिजिशियन करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ये कंडीशन किसको इंडिकेट कर रही है, सीएसएफ लीकेज हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, <coughs> सीएसएफ लीकेज देखने को मिल रहा है, और सीएसएफ लीकेज के अंदर आपको कैसे ड्रेनेज देखने को मिलते हैं, क्लियर कलरलेस ड्रेनेज आते हैं, कलरलेस ड्रेनेज। और जब कलरलेस ड्रेनेज आते हैं तो NURSE समझ जाएगी कि मरीज को ब्रेन ट्यूमर का सर्जरी हुआ था और सीएसएफ बाहर आ रहा है, तो जल्दी से जाके डॉक्टर को क्या करवाएगी, नोटिफाई करवाएगी। उसके बाद वहाँ से उसका टेस्ट किया जाएगा, उस सीएसएफ उस फ्लूइड के अंदर अगर ग्लूकोज प्रेजेंट होगा तो वो इंडिकेट करेगा कि ये सीएसएफ को ही सीएसएफ ही है। इस तरह से आपको पता लग जाएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक client with a spinal cord injury as paraplegia, एक मरीज है जिसमें स्पाइनल कॉर्ड इंजरी था और पैराप्लेजिया देखने को मिल रहा है। The nurse assess, nurse assess करती है फॉर विच मेजर प्रॉब्लम, कि उसमें कौन सी मेजर प्रॉब्लम हो सकती है। द क्लाइंट मे एक्सपीरियंस, ये पैराप्लेजिया वाला क्लाइंट जिसमें स्पाइनल कॉर्ड इंजरी है, ये कौन सी प्रॉब्लम को एक्सपीरियंस कर सकता है इन अर्ली रिकवरी पीरियड। जब उसका अर्ली रिकवरी पीरियड चलेगा तो उसके अंदर जो अर्ली जो प्रॉब्लम है वो क्या देखने को मिल सकती है, ये आपसे पूछा गया है। तो आप लोगों को पता है स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हुआ है <coughs> तो स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के अंदर साथियों आप लोगों ने देखा होगा कि स्पाइनल कॉर्ड है ये आपका जो ब्लैडर को रिफ्लेक्स आते हैं उनके अंदर बहुत बड़ा योगदान होता है। तो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा ब्लैडर कंट्रोल के अंदर आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, क्योंकि वो रिफ्लेक्स है उनके अंदर पेशेंट को डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है। ब्रेन से आते भी स्पाइनल कॉर्ड से ही होके हैं ब्लैडर तक, और ब्लैडर से जो जाने वाले जो रिफ्लेक्स है सेंसरी वो भी ब्रेन तक इसी रास्ते से जाते हैं। तो ब्लैडर कंट्रोल में आपको डिस्टर्बेंस देखने को मिलेगा, ये आप लोग ध्यान में रखें, ये प्रॉब्लम उसको हो सकती है। Nutritional intake, quadricep, use of, ये सब नहीं होने के चांस रहते हैं। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। The most common and early symptom of spinal cord injury, भाई स्पाइनल कॉर्ड इंजरी का अर्ली मोस्ट कॉमन सिम्टम पूछा गया है।
तो स्पाइनल कॉर्ड इंजरी का early most common symptom urinary incontinence नहीं, अर्ली नहीं है। Back pain that worsen with activity, जब भी स्पाइनल कॉर्ड में कोई डिस्टर्बेंस होता है, आपने देखा होगा, तो हमेशा जब भी स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेस होता है तो हमेशा आपको बैक पेन, और ये बैक पेन जब जब आप एक्टिविटी करते हैं, काम करते हैं, तो ये और सीवियरिटी के साथ बढ़ता जाता है, ऐसा आपको देखने को मिलता है। ये आपका अर्ली सिम्टम माना जाता है। आपने देखा होगा बहुत सी महिलाओं के अंदर जब भी बैक पेन स्टार्ट होता है, यानी स्पाइनल कॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम की जब कोई प्रॉब्लम होती है, तो सबसे अर्ली सिम्टम बैक पेन निकल के आता है। तो आप लोग यहाँ से आंसर ध्यान रखें। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम स्क्रीन के ऊपर रीड आउट कर रहे हैं। Decrease the glucose in CSF suggestive of. एक पेशेंट है <clears throat> जिसके सीएसएफ में ग्लूकोज है वो डिक्रीज हो गया है, ये किस चीज़ को इंडिकेट करता है, ये आपसे पूछा गया है। ये बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस को इंडिकेट करता है, वायरल को करता है, सेरिब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट को इंडिकेट करता है, या सबड्यूरल हेमेटोमा को। तो आप लोग कह सकते हैं साथियों ये बैक्टीरियल बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस को इंडिकेट करता है। किसको इंडिकेट करता है? बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस। और जब भी मरीज को बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस होता है तो इसके अंदर ग्लूकोज का लेवल डिक्रीज होता है, लेकिन प्रोटीन का लेवल इंक्रीज देखने को मिलता है। प्रोटीन का लेवल कैसा देखने को मिलता है? इंक्रीज देखने को मिलता है। ये आप लोग ध्यान में रख सकते हैं। आगे अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम कि इन सीएसएफ इन सीएसएफ पाथवे, जो सीएसएफ का पाथवे है उसके अंदर obstruction at the aqueduct of Sylvius, Sylvius aqueduct के अंदर या सेरिब्रल एक्विडक्ट के अंदर क्या हो गया? ऑब्स्ट्रक्शन हो गया है सीएसएफ के पाथवे में। दैट कोज एनलार्जमेंट ऑफ, जिसके कारण ब्रेन की कौन सी स्ट्रक्चर्स के अंदर एनलार्जमेंट देखने को मिलता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो आप लोग बताएं कि लेटरल वेंट्रिकल्स में एनलार्जमेंट देखने को मिलेगा, थर्ड वेंट्रिकल्स में, फोर्थ वेंट्रिकल्स में, या बोथ ए एंड बी। तो साथियों यहाँ पे देखो मैं आपको समझा देता हूँ, आंसर डी आपका राइट है, बोथ ए एंड बी, यानी लेटरल वेंट्रिकल्स में एनलार्जमेंट देखने को मिलता है और थर्ड वेंट्रिकल्स में एनलार्जमेंट देखने को मिलता है। साथियों क्यों देखने को मिलता है, आओ जानकारी करें, और जानकारी करने के लिए हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर बढ़ते हैं। और अगला स्लाइड आप लोग देखें, मैं एक डायग्राम आपको बना देता हूं। मान लीजिए ये आपका थर्ड वेंट्रिकल है, सॉरी लेटरल वेंट्रिकल है, <coughs> ये आपका लेफ्ट लेटरल वेंट्रिकल है, ये आपका राइट लेटरल वेंट्रिकल है, इसके बाद ये आपका थर्ड वेंट्रिकल है और इसके बाद ये आपका फोर्थ वेंट्रिकल है। सीएसएफ का जब सीएसएफ के अंदर जब जो पाथवे होता है वो इस तरह से होता है, इसके बाद सीएसएफ यहाँ पे आता है और यहाँ से जाने के बाद फिर सब एरेक्नोइड स्पेस के अंदर इसका एब्जॉर्प्शन हो जाता है, यानी कोरोइड फ्लेक्सेस के द्वारा, ये कोरोइड फ्लेक्सेस है, स्पेशल टाइप के न्यूरॉन है, स्ट्रक्चर है। यहाँ से सीएसएफ सीक्रेट किया जाता है, यहाँ से सीएसएफ सीक्रेट किया जाता है। ये सीएसएफ आपका यहाँ पे आएगा और यहाँ से आपने देखा होगा ये सीएसएफ किस में आता है, थर्ड वेंट्रिकल्स के अंदर आता है। ऐसी स्ट्रक्चर आप लोगों ने देखी होगी। ये फोर्थ वेंट्रिकल है और ये आपकी लेटरल वेंट्रिकल है। ये आपकी क्या है, लेटरल वेंट्रिकल है। सभी को समझ में आया होगा। अब आप लोग यहाँ पे देखें कि ये वाली जो डक्ट है, ये वाली जो डक्ट है दोनों, ये दोनों ही डक्ट क्या कहलाती है, इनको सेरिब्रल एक्वेडक्ट बोलते हैं। इनको साथियों क्या बोलते हैं, सेरिब्रल एक्वेडक्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं साथियों, सेरिब्रल एक्वेडक्ट बोलते हैं। और इस सेरिब्रल एक्वेडक्ट को, इसको क्या बोलते हैं, cerebral, cerebral aqueduct, cerebral aqueduct बोलते हैं। अब यहां से देखो सीएसएफ बनेगा तो वो सीएसएफ इस डक्ट के माध्यम से थर्ड वेंट्रिकल में आता है और थर्ड वेंट्रिकल के बीच में ये जो डक्ट होती है जो फोर्थ वेंट्रिकल में है, इसको आप लोग बोलते हैं, इसको आप लोग बोलते हैं, क्या बोलेंगे तो आप लिखा हुआ आपको दिख रहा है फोरामेन लस्का बोलते हैं, फोरामेन, फोरामेन लस्का ये बोला जाता है। अब यहाँ से सीएसएफ यहाँ आ जाता है और इसके बाद सब एरेक्नोइड स्पेस के अंदर इसका विलय हो जाता है। ये डायग्राम देखना, ये लेटरल वेंट्रिकल है, <clears throat> ये भी आपका लेटरल वेंट्रिकल है। यहां से फोरामेन मोनेरो के द्वारा या इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन मोनेरो के द्वारा ये थर्ड वेंट्रिकल में आता है और थर्ड वेंट्रिकल से, सॉरी, <clears throat> यहाँ पे जो स्ट्रक्चर होती है इसको फोरामेन मोनेरो बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है, फोरामेन मोनेरो। यहाँ लिख देता हूं फोरामेन मोनेरो, मोनरो बोला जाता है। और ये है, इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है सेरिब्रल एक्वेडक्ट, सेरिब्रल एक्वेडक्ट। एक बार थोड़ा सा ध्यान देना साथियों, ये सेरिब्रल एक्वेडक्ट है आपकी, ये फोरामेन मोनरो है। तो फोरामेन मोनरो के अंदर जब आती है, यहाँ से सीएसएफ फोरामेन मोनरो के द्वारा थर्ड में आता है और थर्ड में सेरिब्रल एक्विडक्ट है, फिर फोर्थ में जाता है। तो जो ये सेरिब्रल एक्विडक्ट है, यहाँ पे क्या है, आपको ब्लॉकेज देखने को मिल रहा है। अब ब्लॉकेज है <clears throat> तो सीएसएफ कहाँ नहीं जाएगा, फोर्थ वेंट्रिकल में नहीं जाएगा, और फोर्थ वेंट्रिकल में नहीं आए, जाएगा तो सीएसएफ यहाँ पे भर जाएगा।
उसके बाद ये डक्ट भी भर जाएगी, उसके बाद ये आपकी लेटरल वेंट्रिकल्स भर जाएंगी, उसके बाद आपकी ये राइट लेटरल वेंट्रिकल्स है वो भर जाएगी। यानी आपको एनलार्जमेंट कहाँ देखने को मिलेगा? दोनों वेंट्रिकल्स में, लेटरल वेंट्रिकल्स में और थर्ड वेंट्रिकल्स में आपको क्या देखने को मिलेगा साथियों? एक बार आप लोग ध्यान दें, एनलार्जमेंट। मैंने एक नाम में यहाँ पे मिस्टेक कर दी थी, ये आपका फोरामेन मोनरो है, ये आपकी जो स्ट्रक्चर है इस स्ट्रक्चर को फोरामेन मेनरो बोलते हैं, इन दोनों स्ट्रक्चर को। और ये वाली जो स्ट्रक्चर है इसको सेरिब्रल एक्विडक्ट बोलते हैं। यानी थर्ड वेंट्रिकल से फोर्थ वेंट्रिकल तक सीएसएफ कौन लेके आती है? Cerebral aqueduct. Lateral ventricle से थर्ड वेंट्रिकल तक सीएसएफ कौन लेके आता है? तो आप कहेंगे फोरामेन मोनरो लेके आता है। इनका भी आप नाम याद रख लेंगे, अदरवाइज ये आपसे पूछे जाते हैं। उसके बाद जैसे ही फोर्थ वेंट्रिकल में आता है, फोर्थ वेंट्रिकल के बाद ये सब एरेक्नोइड स्पेस में आ जाता है, फिर एरेक्नोइड विली के द्वारा इसका एब्जॉर्प्शन कर लिया जाता है। इस तरह से ये पाथवे होता है सीएसएफ का। आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर साथियों, और अगला क्वेश्चन <coughs> आप लोग रीड आउट करें भाई। Which of assessment, which of assessment, which of assessment is specific, is specific to safe administration of IV mannitol. यानी जब आप किसी पेशेंट को आईवी मैनिटोल लगा रहे हैं तो किस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए, चाहिए कि वो सेफली आप लोग दे सकते हैं उस मरीज को। आईवी मैनिटोल के लिए पूछा है, क्या आपको वाइटल साइन चेक करने चाहिए फोर्थ आवरली, आपको वेट डेली चेक करना चाहिए, आपको हावरली यूरिन आउटपुट चेक करना चाहिए, आपको कॉन्शियसनेस चेक करनी चाहिए मरीज की। तो आप लोग कह सकते हैं जब भी हम मॉनिटर करेंगे हावरली यूरिन आउटपुट, क्योंकि जो आपका ओस्मोटिक डायूरेटिक्स माना जाता है मैनिटोल को, और मैनिटोल एक ओस्मोटिक डायूरेटिक्स की तरह काम करता है, तो आप लोग हावरली यूरिन आउटपुट चेक करें। अगर यूरिन आउटपुट आपका उसमें कोई डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है तो फिर आप मैनिटोल को नहीं देंगे या मैनिटोल से रिलेटेड आप डॉक्टर को इन्फॉर्म करेंगे। यहाँ पे मैंने लिखा है स्लाइड के अंदर कि मैनिटोल एक ओस्मोटिक डायूरेटिक्स है। ये क्वेश्चन आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम का है साथियों, पूछा जाता है मैनिटोल इनमें से क्या है जो इंक्रीज कर देता है आपका यूरिन एक्सक्रिएशन, यूरिन आउटपुट को बढ़ा देता है। So the urine output must be carefully monitor, इसलिए आपको <coughs> यूरिन आउटपुट को मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर यूरिन आउटपुट बहुत ज़्यादा हो रहा है और आपने फ्लूइड बैलेंस मेंटेन नहीं किया तो पेशेंट को रिस्क होती है फ्लूइड इम्बैलेंस होने की, और फ्लूइड इम्बैलेंस हो गया तो मरीज़ को डिहाइड्रेशन वगैरह होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। इसलिए मैनिटोल वाले पेशेंट में आप लोग यूरिन आउटपुट ज़रूर चेक करेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Multiple sclerosis most commonly affect the age group. Multiple sclerosis ये एक ऑटो इम्यून डिजीज है, ये एक ऑटो इम्यून डिजीज है, आप लोगों को पता होगा ये एक ऑटो इम्यून डिजीज है और इस डिजीज के अंदर डीमाइलिनेशन देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? Demyelination of central nervous system. जो सेंट्रल NURSING SYSTEM है उसमें डीमाइलिनेशन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आप लोगों को वीकनेस और प्लेजिया जैसी कंडीशंस आपको बहुत से सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। ये आपकी एक डिजीज कंडीशन है जिसको किसमें इंक्लूड किया गया है साथियों, आप लोग कह सकते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर के अंदर इंक्लूड किया गया है। और इसके अंदर फिर सेंसरी और विजुअल प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। अगर सीएनएस का डीमाइलिनेशन देखने को मिले तो आप उस डिजीज को क्या बोलते हैं? मल्टीपल स्क्लेरोसिस। एक तो ये आपसे पूछा जाता है। और जो ये डिजीज है ये मोस्टली कौन से एज ग्रुप में ज़्यादा होती है, तो मैं राइट आंसर बता देता हूँ कि मोस्टली आपसे 20 से 40 एज ग्रुप में ज़्यादा देखने को मिलती है। यही आपसे पूछा है कि कौन से एज ग्रुप में मल्टीपल स्क्लेरोसिस है वो ज़्यादा देखने को मिलता है। तो राइट आंसर तो आपको मिल गया होगा। इसके अलावा <clears throat> नेक्स्ट हम बढ़ते हैं आगे <clears throat> और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और देख लें आप लोग, मल्टीपल स्क्लेरोसिस और इसके बारे में मैं थोड़ा सा बाद में बता दूंगा आप लोगों को जब आगे एक स्लाइड खाली आएगा। चलो अगला क्वेश्चन आप रीड आउट करें कि all of the following are the auto immune neurological disorder except. इनमें से भाई कौन सा neurological disorder autonomic neurological disorder है और कौन सा नहीं है, जो नहीं है उसके बारे में पूछा है। तो आप लोग बताएं, ऑटोनोमिक पूछा है, ऑटो सॉरी ऑटो इम्यून पूछा है, ऑटो इम्यून न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर। तो मैंने अभी आपको बताया था कि multiple sclerosis auto immune disorder है। ऑटो इम्यून से आप लोग क्या समझते हैं तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ऑटो इम्यून का मतलब होता है कि जो आपका, जो आपकी एंटीबॉडी बनती है, जो आपका इम्यून सिस्टम है, वो ऐसी एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कर देता है कि वो एंटीबॉडी अपनी बॉडी की ही स्ट्रक्चर के ऊपर क्या कर देती है, अटैक शुरू कर देती है और उनको डैमेज करना स्टार्ट कर देती है। ऐसे डिसऑर्डर को आप लोग क्या बोलते हैं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोलते हैं। तो मल्टीपल स्क्लेरोसिस में भी ऐसी एंटीबॉडी बनती हैं जो आपके सीएनएस के अंदर जो नर्व है उनके माइलिन शीथ को डैमेज कर देती है और फिर उससे रिलेटेड आपको सेंसरी और मोटार टाइप के डिस्टर्बेंस देखने को आपको मिलेंगे।
उसके बाद आपका मिस्थेनिया ग्रेविस है, ये भी एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, इसके अंदर भी एंटीबॉडी बनती है और ये एंटीबॉडी है मिस्थेनिया ग्रेविस के अंदर, ये जो एंटीबॉडी है ये न्यूरोमस्कुलर जो जंक्शन होता है उस न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को प्रभावित करती है, उसको अफेक्ट कर देती है और उसके कारण पेशेंट को क्या देखने को मिलता है, आप लोग कहेंगे मसल्स के अंदर सीवियर वीकनेस देखने को मिलती है। सेंसरी टाइप का क्या देखने को मिलता है आपको, सॉरी नर्व के ट्रांसमिशन के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है। तो आप लोग कह सकते हैं ये भी ऑटो इम्यून डिजीज है। उसके बाद आपने देखा होगा गुलियन बारे सिंड्रोम। जो गुलियन बारे सिंड्रोम है ये पेरिफेरल NURSING SYSTEM का डीमाइलिनेशन है। ये सेंट्रल NURSING SYSTEM का डीमाइलिनेशन था, ये पेरिफेरल NURSING SYSTEM का डीमाइलिनेशन है और ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की डिजीज है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की डिजीज है। इनके नाम से ही डिजीज एक्सप्लेन हो जाती है। ये तीनों ही ऑटो इम्यून डिजीज है। बचा आपका न्यूरोसिस्टिक सार्कोसिस, तो ये एक, ये एक ऐसा इन्फेक्शन है जो पैरासाइटिक इन्फेक्शन है, most common neurological parasitic infection भी बोला जाता है इसको। साथियों ये पैरासाइट के कारण देखने को मिलता है। तो आपसे पूछा कि कौन सा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर नहीं है, तो आप कहेंगे डी नहीं है। आप लोग यहाँ पे पढ़ ले, मैंने एक स्लाइड दिया है कि ये एक पैरासाइट इन्फेक्शन है भाई जो प्रिवेंट किया जा सकता है, जो एक किसके द्वारा कोज होता है, क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, larval cyst of pork tapeworm इसके द्वारा या टेनिया सोलियम इसके द्वारा ये कोज किया जाता है, जिसको आप न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस बोलते हैं। उसके बाद ये डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर ज़्यादा डेवलप होता है। मोस्ट कॉमन डेवलपिंग कंट्रीज में मैंने बताया मोस्ट कॉमन पैरासाइटिक डिजीज है NURSING SYSTEM की, और इसके कारण पेशेंट को एपिलेप्सी होने के चांस भी रहते हैं। ये आप लोग ध्यान रखेंगे इतनी सारी बातें। <clears throat> उसके बाद देखो अभी मैं आपसे बात कर रहा था कि जो मिस्थेनिया ग्रेविस है, ये मिस्थेनिया ग्रेविस क्या होती है, मायस्थेनिया ग्रेविस क्या होती है। इस डिजीज के अंदर मैंने बताया एक बार मैं आपको, ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की डिजीज होती है और नॉर्मल जो व्यक्ति होता है उसमें न्यूरोमस्कुलर जो जंक्शन होता है उसके ऊपर क्या देखने को मिलता है, आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। ये एक न्यूरॉन है, ये एक न्यूरॉन की स्ट्रक्चर है और इस न्यूरॉन के ऊपर यहाँ पे देखो ये एसाइट एसिटाइल कोलिन का सिक्रेशन होता है। ये एक मसल्स है आपकी, ये मसल्स है और ये न्यूरॉन है। मसल्स और न्यूरॉन के बीच में क्या सीक्रेट होता है, एसिटाइल कोलिन सीक्रेट होता है। और जो मसल्स हैं इसके ऊपर कुछ साइट होती हैं जिनको रिसेप्टर साइट बोलते हैं। इन रिसेप्टर साइट के ऊपर जुड़ता है कौन आपका ये आपका न्यूरोट्रांसमीटर जुड़ जाते हैं और नर्व का क्या करवा देते हैं, ट्रांसमिशन करवाते हैं। ये नॉर्मल फिनोमेना है। लेकिन साथियों क्या होगा, जब मिस्थेनिया ग्रेविस जो डिजीज होगी, जब ये डिजीज डेवलप होगी तो पेशेंट के अंदर एसिटाइल कोलिन सीक्रेट होगा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे, लेकिन जो रिसेप्टर साइट है, जो रिसेप्टर साइट है यहाँ पे एंटीबॉडीज जुड़ जाएंगी। और ये एंटीबॉडी कौन बनाई है, हमारे इम्यून सिस्टम ने ये ऑटो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन कर दिया। ये न्यूरोमस्कुलर साइट है, जंक्शन साइट है, उसके ऊपर जाके बैठ गई। अब ये एसिटाइल कोलिन को यहाँ पे जुड़ने नहीं देती, और जुड़ने नहीं देगी तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, इम्पेयर्ड नर्व ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा, इम्पेयर्ड नर्व ट्रांसमिशन। अब आप लोग देखते हैं कि इसके अंदर पेशेंट को क्या देखने को मिलती है, वीकनेस देखने को मिलती है, मसल्स वीकनेस देखने को मिलती है। मेन सिम्टम है मसल्स वीकनेस देखने को मिलती है। उसके बाद आप इस डिजीज के अंदर एक टेस्ट करते हैं जिसको आप लोग बोलते हैं टेंसिलोन टेस्ट। टेंसिलोन टेस्ट, ये टेस्ट करते हैं इसके, इसको फाइंड आउट करने के लिए। इसमें एक डाई यूज करते हैं जिसको एड्रोफोनियम डाई बोलते हैं, फिजियोस्टिग्माइन होता है इसके अंदर। तो आप लोगों को इस क्वेश्चन के बारे में मैंने डिटेल में पिछले लेक्चर के अंदर भी बताया था, आप लोग वहां से NURSING MCQ सेशन को एक बार पढ़ें, वहां पे आपको इस टेंसिलोन टेस्ट के बारे में डिटेल में मैंने आपसे बात की थी। तो आप लोगों को समझ में आया होगा कि मिस्थेनिया ग्रेविस के अंदर क्या देखने को मिलता है। उसके बाद आप लोग बताएं कि मिस्थेनिया ग्रेविस का जो सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है, जिसको आप लोग बोलते हैं अर्ली सिम्टम भी बोलते हैं, तो आप लोग बता देना इसके अंदर पटोसिस देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है साथियों? पटोसिस। इस पटोसिस को बोलते हैं dropping of eyelids, dropping of eyelids, eyelids dropping हो जाती है जिसको आप बोलते हैं टोसिस। तो आपसे अगर पूछा जाए कि ptosis most common early symptom इनमें से किसका माना जाता है, तो साथियों आप लोग बताएंगे ये मिस्थेनिया ग्रेविस का मोस्ट कॉमन अर्ली सिम्टम माना जाता है। आप लोग ये क्वेश्चन जरूर ध्यान रखेंगे। इसके बाद डिप्लोपिया वगैरह डेवलप होते हैं, फेशियल एक्सप्रेशन भी डिफरेंट देखने को मिलते हैं। इंपॉर्टेंट बातें मैंने डिस्कस कर ली। उसके बाद नेक्स्ट मैं आगे बढ़ता हूँ। मैंने आप लोगों को बताया था मल्टीपल स्क्लेरोसिस और गुलियन बारे सिंड्रोम, इन दोनों के अंदर और आप लोग एक बार डिस्टर्बेंस देख लें। एक होता है मल्टीपल स्क्लेरोसिस, मल्टीपल स्क्लेरोसिस और एक होता है गुलियन बारे सिंड्रोम जीबीएस। ये मल्टीपल स्क्लेरोसिस है, दोनों ही ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होते हैं, मैंने बता दिया इन चीज़ों के बारे में। जो एमएस है इसके अंदर डीमाइलिनेशन होता है, डीमाइलिनेशन, लेकिन कहाँ का डीमाइलिनेशन होता है? सीएनएस का, सेंट्रल NURSING SYSTEM में। लेकिन यहाँ पे भी आपको डीमाइलिनेशन देखने को मिलता है, लेकिन कहाँ पे? पेरिफेरल NURSING SYSTEM के ऊपर। यहाँ पे आपको नर्व ट्रांसमिशन अफेक्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको असेंडिंग वीकनेस देखने को मिलती है। तो आप लोगों से पूछा जाता है, कई बार आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो जीबीएस है, जीबीएस के अंदर जीबीएस के अंदर असेंडिंग वीकनेस देखने को मिलती है, असेंडिंग वीकनेस, इससे आप लोग क्या समझते हैं? ये इंपॉर्टेंट साइन है भाई, आप लोग ध्यान दें एक बार। देखो पेरिफेरल का मतलब होता है दूर, दूर वाले जो न्यूरॉन होंगे ना <coughs> उनके अंदर ज्यादा डैमेज देखने को मिलता है शुरुआत में। उसके बाद धीरे धीरे ये डीमाइलिनेशन कहाँ आता है, चेस्ट की ओर आता है, सेंटर की ओर आता है। तो सबसे पहले जो वीकनेस स्टार्ट होगी ना वो आपके पैरों से स्टार्ट होगी, लोअर लिम्ब से वीकनेस स्टार्ट होगी। यानी फर्स्ट जो स्टार्टिंग होगी वीकनेस की वो lower begin begin first lower limb weakness. यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, लोअर लिम्ब का वीकनेस पहले देखने को मिलेगा, उसके बाद ये सेंटर की ओर बढ़ता है। ऐसी वीकनेस को आप असेंडिंग वीकनेस बोलते हैं। इस जीबीएस के अंदर धीरे धीरे जब ये डीमाइलिनेशन सेंटर की ओर जाएगा और रेस्पिरेटरी के ऊपर अटैक कर देगा तो पेशेंट को क्या होने के चांस रहेंगे, रेस्पिरेटरी फेलियर। और ये डेंजरस सिचुएशन है, इसी के कारण मरीज के डेथ होने की संभावना रहती है। इसलिए जब भी हम इस डिजीज में दवा चलाते हैं तो हम उस इसको जो ये वीकनेस है इसको बढ़ने से रोकना चाहते हैं, सेंटर की ओर बढ़ने से। फिर उसके बाद थोड़े समय बाद ये ऑटोमेटिक आपका ठीक हो जाता है जब हम इसको इम्यूनोग्लोबुलिन्स देंगे, बने बनाए एंटीबॉडीज देंगे उनकी सहायता से। तो हमें रेस्पिरेटरी रेट या रेस्पिरेटरी फेलियर को पेशेंट को मॉनिटर करते रहना है जब भी मरीज को जीबीएस होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन मिस्थेनिया ग्रेविस के अंदर क्या होगा, डिसेंडिंग वीकनेस देखने को मिलती है। कैसी वीकनेस देखने को मिलती है भाई, डिसेंडिंग वीकनेस, यानी सबसे पहले सेंटर में वीकनेस होगी, उसके बाद डिसेंडिंग पार्ट में देखने को मिलेगी। उसके बाद आप लोग कह सकते हैं कि जो मिस्थेनिया ग्रेविस है इसके अंदर साथियों आपको डिप्लोपिया और ब्लड विजन देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं? डिप्लोपिया और ब्लड विजन, डिप्लोपिया और ब्लड विजन, डिप्लोपिया और ब्लड विजन देखने को मिलते हैं। लेकिन साथियों यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाएगा, यहाँ पे आप लोगों से क्या देखने को मिलती है, लोअर लिम्ब वीकनेस देखने को मिलती है शुरुआत में, उसके बाद रेस्पिरेटरी फेलियर। तो ये कुछ सिम्टम्स थे जिनके बारे में आप लोग बात करेंगे। इसके अलावा और भी सिम्टम होते हैं लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिम्टम्स यही थे। इसके बाद नेक्स्ट आप लोग बता सकते हैं कि जो डायग्नोसिस करेंगे हम, जब डायग्नोसिस करेंगे तो जो मिस्थेनिया ग्रेविस है इसके अंदर एक मैकडोनाल्ड क्राइटेरिया है। डायग्नोसिस की अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो आप कहेंगे मैकडोनाल्ड क्राइटेरिया, इसके बारे में मैं आपसे बाद में डिस्कस करूंगा जब ये डिजीज NURSING SYSTEM पढ़ाऊंगा। उसमें मैकडोनाल्ड क्राइटेरिया के द्वारा इसका डायग्नोज किया जाता है और एमआरआई के द्वारा भी इसका डायग्नोज किया जाता है। एमआरआई के अंदर अगर आपसे पूछा जाए कि क्या देखने को मिलता है तो आप कहेंगे डेवसन अपीयरेंस देखने को मिलता है। आप लोग यहाँ पे बताएंगे साथियों कि मरीज को डेवसन अपीयरेंस देखने को मिलता है, डेवसन अपीयरेंस देखने को मिलता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम का क्वेश्चन है कि एमआरआई के अंदर मिस्थेनिया ग्रेविस के पेशेंट में एमआरआई में क्या देखने को मिलेगा, तो आप कहेंगे डेवसन अपीयरेंस देखने को मिलेगा। इसकी सहायता से आप लोग पता लगा लेंगे। उसके बाद आप लोग कह सकते हैं साथियों जो जीबीएस है, गुलियन बारे सिंड्रोम है, इसके अंदर आपको क्वाड्रीप्लेजिया देखने को मिल सकता है, वीकनेस, हाइपोरिफ्लेक्सिया, इस प्रकार के सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं और आप लोग बोल देते हैं कि ये आपका क्या है, जीबीएस से रिलेटेड है, असेंडिंग वीकनेस देखने को मिलती है। उसके बाद दोनों में ही हम इम्यूनोग्लोबुलिन्स देते हैं, ट्रीटमेंट के लिए इम्यूनोग्लोबुलिन्स देते हैं, ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। मिस्थेनिया ग्रेविस के अंदर मैंने बता ही दिया था डायग्नोसिस टेंसिलोन टेस्ट करते हैं, इंपॉर्टेंट बातें हमारी हो गई। उसके बाद हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, which of the following is the major concern in GBS syndrome. सबसे ज़्यादा मेजर कंसर्न आपका जीबीएस सिंड्रोम में इनमें से किस पे रहेगा? मैंने अभी एक्सप्लेन किया है आप लोगों को साथियों। देखो मैं पंद्रह क्वेश्चन का स्लाइड आपके सामने लेके आता हूं, लेकिन कम से कम मैं साठ से सत्तर क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूं। तो आप लोग हमेशा जो आपको एमसीक्यू सेशन मिलता है इसको बिल्कुल भी आप देखना मिस ना करें और एंड तक इसको जरूर देखें साथियों। तो यहाँ पे आप लोग बताएं जीबीएस में ज़्यादा कंसर्न आपका किस पे रहेगा? क्या पेन लेवल को के ऊपर रहेगा, पेन मैनेजमेंट पे, क्या रेस्पिरेटरी लेवल पे रहेगा, क्या नॉलेज डेफिशिएंट पे, क्या नन ऑफ these? तो आप लोग कहेंगे रेस्पिरेटरी फेलियर होने के चांस ज़्यादा रहते हैं और रेस्पिरेटरी फेलियर हो गया तो मरीज की डेथ हो जाएगी, इसलिए ज़्यादा कंसर्न हमारा रेस्पिरेशन पे रहेगा। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और क्वेश्चन आपका which of this cranial nerve, इनमें से कौन सा क्रेनियल नर्व डिसऑर्डर है जिसकी वजह से बेल्स पाल्सी देखने को मिलता है? वो कौन से क्रेनियल नर्व का डिसऑर्डर है जिसकी वजह से बेल्स पाल्सी देखने को मिलता है? तो आप लोग बताएं, जो ट्राइजेमिनल नर्व है इसको फिफ्थ क्रेनियल नर्व भी बोलते हैं, फिफ्थ क्रेनियल नर्व बोलते हैं साथियों। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है और इसकी वजह से ट्राइजेमिनल न्यूरोग्लिया देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? Trigeminal neuroglia.
ये देखने को मिलता है। जो फेशियल नर्व है इसको सेवन्थ क्रेनियल नर्व बोलते हैं, सेवन्थ क्रेनियल नर्व। तो इसके कारण जो डिजीज देखने को मिलती है वो साथियों आपका राइट आंसर है बेल्स पैल्सी देखने को मिलता है। इसको फेशियल पैरालिसिस भी बोलते हैं साथियों, इसको फेशियल पैरालिसिस भी बोलते हैं। आप लोग ध्यान रखें, ये सारे क्वेश्चन आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के हैं। ट्रोकियल ईयर ये इनसे रिलेटेड नहीं है, हाइपोग्लोसल ये भी आपके टंग वगैरह से रिलेटेड है, तो ये आपके रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम आगे। इसके बाद आप लोग देखें कि which of the which one of the following, इनमें से कौन सा एक है मोस्ट अप्रोप्रिएट, जो सबसे ज़्यादा सही है केयर प्लान, केयर प्लान के रूप में for a patient with Bell palsy. कि बेल पैल्सी का अगर हम केयर प्लान करते हैं तो उस केयर प्लान के रूप में कौन सा सबसे ज़्यादा मोस्ट अप्रोप्रिएट माना जाएगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। पहला है inspect the buccal pouch of the food after eating, कि जो भी मरीज है उसका बकल पाउच को आपको असेस करना चाहिए, इंस्पेक्ट करना चाहिए NURSE को खाना खाने के बाद। या फिर दूसरा है एडवाइज करें वो पेशेंट को drink the liquid from a cup, कि एक कप से वो ड्रिंक लिक्विड को ड्रिंक करे, ये एडवाइज करेंगे। या है डिस्करेज दी पेशेंट, पेशेंट को हम डीमोटिवेट करेंगे लुकिंग इन ए मिरर, कि आप लोग मिरर के सामने नहीं देखें, क्योंकि फेशियल पैरालिसिस होगा, बेल पैल्सी होगा तो उसका फेस कुछ अलग टाइप का हो जाएगा, तो हम उसको कहें कि आपका फेस अच्छा नहीं लगता है, आप जो आपका मिरर है उसमें जाके नहीं देखें, ऐसे उसको डिस्करेज करेंगे क्या? नहीं, ये भी आंसर नहीं है, ये तो बिल्कुल नहीं कर सकते। उसके बाद है reduce the amount of light in the room, room में लाइट कम करेंगे क्या? इससे भी इसका कोई लेना देना नहीं है। तो आप आपका बचा ये, ये भी आपका इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो इंपॉर्टेंट ये है केयर प्लान, तो राइट आंसर ये माने आप ये क्यों करते हैं, देखो क्योंकि जब फेशियल पैरालिसिस होता है तो फेशियल पैरालिसिस के द्वारा, फेशियल पैरालिसिस के द्वारा क्या होगा, उसको स्वालोविंग में डिफिकल्टी होगी, उसका स्वालोविंग डिफिकल्टी होगी, स्वालोविंग डिफिकल्टी होगी मरीज को, और जो खाना है वो जो बकल केविटी है उसके अंदर रह जाएगा, यानी वन साइड पेशेंट का मूवमेंट सही होगा लेकिन फेस का वन साइड का मूवमेंट सही नहीं होगा, उसका च्विंग सही नहीं होगा, च्विंग वगैरह सही नहीं होगा, च्विंग है वो अफेक्ट होगा। तो इस वजह से जिस साइड बेल्स पैल्सी है एक साइड में, उस साइड खाना इकट्ठा हो जाएगा, और खाना इकट्ठा हो जाएगा तो उसको खाली नहीं किया आपने तो पेशेंट को क्या हो सकती है, इन्फेक्शन के चांस हो सकते हैं, फाउल स्मेलिंग आ सकती है। तो केयर प्लान में ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको ध्यान रखने के लिए। आगे हम thank you for thanks for watching.
the video and if you like the video then please share and subscribe the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। ये सब बातें आप लोग ध्यान रखें क्योंकि इनसे हमें हमें मोटिवेशन मिलता है साथियों। और आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो एमसीक्यू सेशन है वो हम नेक्स्ट डे यानी कि रोजाना हम आठ बजे रात को आपके साथ डिस्कस करने के लिए एक बार दोबारा से हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें और अपने स्टडी को कंटिन्यू रखें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं बलजीत यादव आज के इस लेक्चर को यहीं पे एंड करता हूं और मिलेंगे दोबारा।